सिन तरी रूलight का एकेट आ नमस्कार आज मैं आप से एक नए प्लैट्फॉल bakayım बात करना चाहता हूं शायद हम लोग जानते हैं कि हम लोग कि न मश्क कर आज मैं आप से एक नए प्लैट्फॉम के बारे में बात करना चाहता हूं हम सब इस बात से वाकिफ हैं कि सारे देश में हमेशा से एक माहूल ऐसा रहा है कि अगर कोई नागरिक एक बार अपनी वूटिंग कर लेता है तो उसका पांच साल तक सरकार से, समाज से या किसी भी प्रकार की निर्णय प्रक्रिया से कोई सम्मन नहीं रहता वास्तों में ऐसा नहीं है वास्तविक्ता ये है कि एक व्यक्ति दिन धर जब तक वो सोता नहीं सोचता रहता है व्यक्ति सोचता रहता है लेकिन समुदाय सोच नहीं सकता समुदाय अगर सोचनी की बात करता है इसका मतलब यह है कि कोई एक सोच रहा है और सारा समुदाय उसके पीट पीछे चल रहा है प्रकृति में समधाय पैक्ट में रहने की आदत तो भेडियों में बखरियों में होती है लेकिन इनसान अलग है अन्ने जानवरों से एवोल्यूशन हो चुका है, उसका उत्कृरांथ हो चुका है कई लोगों ने बलिदान क्या पूरे विश्व में कई लोगों ने अपने जान दे दी कई लोगों ने कुर्बानिया दी तब जाकर सारे विश्व में कई देशों में लोकतंत्र आ गया हमारा भी स्वतंत्रता इद्ध का अपना इतिहास है उसके बाद हमें सविधान मिला और उसके बाद हम we the sovereign people of India यानि हम भारत के सारोभम नागरिक बनने का मतलब है हम एक व्यक्ति, एक individual कुछ माइने रखता है उसका opinion कुछ माइने रखता है शुरू में मैंने जो कहा कि हर वेक्ति ये सोचता है कि पांच साल में एक बार मैंने वोड दे दी तो जो भी सरकार आएं वो संभाल ले असल में लोगतंत्र का आर्थ ये नहीं है लोगतंत्र में ये बात है कि सरकार सिल्फ facilitate होती है सरकार जो आपको अत्यावशक सुविधाएं हैं कानून और सुववस्था है और पराष्ट निती और सेना जैसी जो चीज़े हैं उसके उपर गाम करती है और आपको creation of wealth यानि संपत्ति का निर्माण और अपनी creativity, imagination आपमें जो भी ताकत है आपमें एक वैक्ति में जो भी कला है एक विचार है उसे बढ़ाने का उसे समाज के लिए ज़्यादा से ज़्यादा उप्योग में लाने का एक आवसर देती है सरकार का काम इतनी ही इतनी तक सिमित है सरकार आपकी नीजी जिन्दगी से कोई वास्ता नहीं रखती है कम से कम कागज पर तो लोकतंतर की यही वैक्या है इसलिए सविधान में शुरू में ही कहा गया है क्वीद सवरून पीपल अफ इंडिया हिंदुस्तान के भारत के सविधान में लिखा गया है लेकिन दुनिया के कई लोकतंतर में डॉक्टर पावसब आमबड करने दुनिया के सारे जितने लोगतांतरिक देश हैं उनकी सविधान का अभ्यास किया था सविधान बनाने से पहले क्योंकि घटना जो सविधान है उसका सविधान समीती की अध्यक्षता जो थी वो डॉक्टर बावा सावा मड़े के पास थी उन्होंने सारी सम्विधान देखी और बाद में हिंदुस्तान का आजाग भारत का सम्विधान बना उसमें एक दिक्कत यह थी कि हमारे जो कानून है CRPC और IPC वो सामराजवादी ब्रिटिशों ने जो बनाए थे वो वैसे के वैसे रह गए IPC और CRPC हलाकि बात यह थी कि ब्रिटिश गवर्मेंट लंदन से हिंदुस्तान को चलाती थी उनका अपना सामराजवाद था यहाँ पर हजार पाइस जार ब्रिटिश जो भी ऑफिसर से वहां रहते थे और हजार सेगड़ो करोड अभी 125 करोड लोग है लेकिन तब समझ दीजिए 50 करोड 60 करोड के आबादी के एक देश को चलाने के लिए उनको ऐसे एक हुकुमत की दवरत थी ऐसे कानून की दवरत थी कि जो दबा सके लोगों का दमन कर सके तो वो CRPC और IPC बने हैं आज भी आगर आप कानून की बात करें तो 1870, 1857, 1840, 1840 ऐसे IPC के पीछे धाराएं जब लगती है तो उसके पीछे उसकी तारीख हुआ करते है तो आप देख सकते हैं कि सवीधान हमारा जवान है, सवीधान लोगतांतरिक है लेकिन CRPC और IPC जो है वो बने हुए उस जमाने में इसलिए आप जब पुलिस थाने जाते हैं तो आपको दरोगा का डर लगता है, आपको सुरक्षा महसूस नहीं होती, आप किसी सरकारी कचर ही है, आपको ऐसा लगता है कि वो साप मनमर्जय आएं, अपना भविष्य बिगाड़िया बना सकते हैं, इसलिए आप उनको देवता मानते हैं, भगवान मानते हैं, बड़े साब मानते हैं, जो भी है लेकिन वो असल में उनीस सो पचाशा, चबीस जनवरी उनीस सो पचास के बाद पबलिक सर्वंट बन गए, यानि वो देश की सेवा के लिए, यानि देश की जनता की सेवा के लिए हैं, इसका मतलब ये नहीं, कई लोग ऐसा मानते हैं, इसका मतलब ये है कि वो लोगों के नौकर है, ऐसा नहीं है, वो आपके फैसिलिटेटर हैं, जैसे कि एक ट पागरिक है तो उसों एक ही वोट है इसका मतलब हम सब एक समान है स्त्री हो पुरुष हो गोड़ा हो कावा हो सौथ इंडिया से हो नौर्थ इंडिया से हो कहीं भी देश के किसी भी कौने से हो यह प्लैटफॉर्म जो हम बनाने जा रहे हैं वो राजनेटिक नहीं है और नहीं सामाजिक है हम दायरा इतना सिमित नहीं रखना चाहते और नहीं किसी के पक्ष में हैं नहीं किसी के खिलाफ है क्योंकि कई बातें जो हैं वो यह सारी परिधी को तोड़ कर आगे निकल जाती हैं कुछ बाते होती हैं जैसे कि कला कला आप किसी राजनेटी से किसी सामाजिक व्यवस्ता से सोच कर सिमित कर नहीं सकते यहां तक कि बात कभी-ज़बी ऐसके हो जाता है कि हमारे देश में सेंसौर बोर्ड है तो वो कला को अपने दायरे में बंद करना चाहता है कला किसी भी दायरे में बंद नहीं हो सकती हाला कि यह है कि यह बाते कहीं जाती कि freedom of expression कोई अनन्त नहीं है उसे अपनी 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 दायरे हैं यह बात नहीं है लोकतंतर का मतलब यह है कि आपको अपनी आवाज एक वेक्ती होने के नाते जितनी तेजी से और जितनी कलपना से उठाने का हक है उतना हक लोकतंतर के सिवाए किसी भी दूसरी तरह की व्यवस्ता में नहीं मिलता और असल में ये बात है कि सरकार जो है प्रशासन जो है नियाए पालिकाएं जो है और मिडिया जो है उनको यह समझना चाहिए कि विरोध के आवाज जो है कि इस बात का एक छोटा जनसमदाई विरोध कर रहा है और क्यों कर रहा है क्यों सत्या और संख्या का कोई संबन नहीं होता दुनिया में कई बार ये फैसला हो चुका है कि संख्या में जो कम थे वो लोग सत्य के साथ थे और संख्या में जो जादा थे या समुदाय में जो थे वो असत्य के साथ थे लोग तंत्र हमेशा यही आपको मौका देता है कि आप भले अकेले हैं लेकिन अपने आवाज, अपनी ओपिनियन आपको रखनी है और सरकार को उस पे पूरी गंभीरता के साथ विचार करना है ना कि उसे दबाना है हम, यानि मैं नहीं, मेरे कई साथ ही है वो बारी-बारी से आपके सामने आएंगे ये एक प्लैटफॉर्म तयार करने जा रहे हैं जो ना कि सामाजिक है, ना राजनाइतिक है हम भाशा तक भी उसे सिमीत नहीं रखना चाहते हम, आज मैं हिंदी में हाला कि बोल रहा हूँ लेकिन ये मराठी में भी आजाएगा अंग्रेजे में भी कभी आजाएगा और यहां, यहीं नहीं कि यहां कोई गुरूडम नहीं है कि मैं बात करूंगा हर बार आपसे बात यह है कि कहीं बार हम इस पे यही प्लैटफॉर्म से आप तक शॉर्ट फिल्म्स पहुंचाएंगे हम लोग कई बार डिस्कुशन्स यहीं पे होंगे वो जो आप तक पहुंचेंगे हम लोग डिबेट करेंगे किसी भी विशाय पर जैसे आज कर एक गाय एक मुद्दा बन गया है खर ऐसे कहीं विशह है कि अवरत को समानता चाहिए और हम लोग यह मानते हैं कि डॉक्टर बाबा साव आमबर कर जो तिराव फुले यह जो महारास्ट से थे और उत्तर भारत से भी कहीं आगे समाज उत्तर भारत से कहीं सामाजीक सुधार लेकर कहीं नेता हैं जैसे कि एक राजाराम महंदरा पश्रिप बंगाल से आएं उन्होंने अगर तब सदी प्रता का विरोध नहीं किया होता तो आज हम देखते कि सदी प्रता का बंध होना आज के तारीक में तो बड़ा नामन की नहीं होता है कि वह धर्म किसी का आहत हो जाता दिल तो करें नहीं देते तो उस वक्त हो गया क्योंकि राजाराम महंदरा जैसे लोग थे जन्होंने बहुत आगी की देखा तो यह प्लैटफॉर्म हम कुली मिला कि यह करना चाहते है कि कहीं शॉर्ट फिल्म से जो अपनी आपकी अपनी सोच है उसे छुएगा और आपको हमारे साथ जुड़ना है यह प्लैटफॉर्म मेरा नहीं है नहीं मेरे साथियों का है हम लोग शुरुआत कर रहे हैं वी आर अल इक्वल और आप अगर आ जाएंगे तो इक्वल अमांग और हो जाएंगे आप हमारे साथ जुड़िए इसलिए हमने इस प्लैटफॉर्म का नाम बड़ा चुनकर रखा है हाला कि वो अंग्रेज़ी में है आप हिंदी में ले सकते हैं तैललगू में ले सकते हैं उसको भाषांतर करना कोई बड़ी बात नहीं वो भी आपको बारी-बारी से सामने आकर ये ही इसी प्लैटफॉर्म पे दीखेगा यू दो सवरन पीपल, ये फ्लैटफॉर्म का नाम है, यू दो सवरन पीपल, इसका हिंदी में अर्थ तो होता है, आप सारवभूम नागरी, या आप सारवभूम नागरी, मैं जनता नहीं कहना चाहता, क्योंकि पीपल का मतलब जनता अगर हम करें, पीपल का अर्थ अगर जनता हम निकालें, तो इसमें दिक्कत यह है कि फिर जन समुदाय माना जाएगा, यहां व्यक्ति, इंडिविजूलिसम को जादा एहमियत दी जाएगी, हर व्यक्ति अपनी बात रख सकता है, अगर वो पा अगर वो कुछ बदलना चाहता है, और बदलने की आग उसमें है, तो यह प्लैटफॉर्म उन्ही के लिए है, यानि आप के लिए है, यूद शवरन पीपल आफ इंडिया, तो हम यह प्लैटफॉर्म इंडिया के लिए सिमित रखना चाते हैं, बिल्कुल नहीं, हम सब सरकार तो बदलने के लिए होती है, इसलिए पांच साल के बाद देश में चुना होते हैं, ताकि आप सरकार अगर पसंद नहीं, तो बदल सकें, तो सरकार के साथ होना, या सरकार के खिलाफ होना, यह पॉलिसी पे निर्भर करता है, सरकार अगर creation of wealth, आपकी कला को, आपकी स सोज को, नए विज्ञान को बढ़ावा दे रही है, आपको एक facilitator बन चुकी है, एक trustee जैसे behavior कर रही है, तो सरकार को साथ देने में कोई दिक्कत नहीं है, अगर सरकार ऐसा नहीं करती है, तो सरकार के खिलाफ बोलना भी कोई गलत नहीं है, क्योंकि लोग तंत्र में यह आ साजनाइटिक या सामालिक मुद्दों तक सिमित नहीं है, बात यह है कि आज की तारिक में दिखाई ऐसा दे रहा है, कि लोग अपनी बात रखने के लिए डर रहे हैं, मैं यह बात सिर्फ एक सरकार तक सिमित नहीं रखना चाहता, मैं जब से देख रहा हूं, मैंनी कि मेरे आपके लिए के कहने से क्या होगा, या मेरे कहने से मैं अगर अपनी बात रखना तो कौन सा बदलने वाला है यह देश, यह समाज, यह कौन, ऐसी बात नहीं है, इस दुनिया में कोई भी बात आप अगर लिए, करांटिकारी कोई भी बात, पहले किसी एक ने रखी, समुदाय कभी सोच नहीं सकता एक वेक्ति सोचता है फिर दूसरा सोचता है उसका विरोध भी होता है थिसिस, अंटि थिसिस, सिंथेसिस ये प्रक्रिया है लेकिन ये बात जो है जो मन में डर है इसकी वज़ा से हर कोई आप में से यानि मैं भी, मैं भी डरा हुआ हूँ मैं भी खोकला हूँ मैं भी ढोंगी हूँ जैसे आप है कोई भी हिंदुस्तानी इससे बचा नहीं है आज की तरिक में लोग डर इसलिए जाते हैं कहीं मैं पकड़ा न जाओ और पकड़ा कहां से क्यों पकड़ा जाएं, पकड़े क्यों जाएंगे क्योंकि आप डूंगी है क्योंकि जो बाते जो महान तक आप बता रहे हैं वो अपनी सारवजनिक जीवन में या अपनी नीजी जिन्दगी में आप अमल में नहीं ला सकते इस बात को कोई अगर पकड़ के आपको बदनाम करे तो क्या होगा इस बात से आप डरते हैं फिर आप एक भेड़ बकरी की तरह समदाय का हिस्सा बन जाते हैं और उनके साथ जाने लगते हैं अपनी व्यक्तिकत सोच, अपनी व्यक्तिकत विरोध अपने अंदर की अंगार को दबा देते हैं इस बात से आपकी अंदर की इंडिविजुलिटी यानि एवरी परसन इस यूनीक हर व्यक्ति एक अलग व्यक्ति है हर व्यक्ति एक क्रियेशन है प्रकृति का हर व्यक्ति को इसलिए बनाया है हम जो पैदा हुए, मैं पैदा हुआ, आप पैदा हुए, मेरे साथ ही जो पैदा हुए, उन्हें कोई विकल्प नहीं था, कि आपको स्विजरलेंड में पैदा होना है, इस गर में पैदा होना है, फला फला के घर में पैदा होना है, आप चुनिये, तो आपको चुनने का आप गलतियां करें, गलतियों का एसास करें, गलतियों में सुधार करें और आप अपने साथ, अपनी बात रखे समाज को सुधरते रहें तो बात यह है कि आप अगर ये बात को ठीक अंदाज में और ठीक तरह से समझ सकें तो आपके सामने कई medium से, कई माध्यम है, हम इस platform से सारे माध्यम आपके लिए खुले कर रहे हैं, आप उसमें आपका योगदान दे सकते हैं, और आपके लिए कोई परदी नहीं है, हम कई short films बनाने जा रहे हैं, कई discussions आपके सामने रखेंगे, और ये ज़री निक हिंदी में हम तमिल में भी रखेंगे, तेलगू में भी रखेंगे, मराठी में भी रखेंगे, अंग्रेजी में भी रखेंगे, और हम ये platform हिंदुस्तान तक और भारत तक सीमित नहीं करना चाहतें, आला कि हम ये पूरे विश्व के लिए हैं, क्योंकि कोई भी इनसान दूसरी इनसा इंसान आइश की खून आपको चड़ सकता है अगर आपका ब्रल्डू उससे मिलता हो तो सब के लिए लेकिन देश की जो सीमाएं हैं और अपने देश की जो 2 गल्पना है उससे हम चाहते हैं प्यार करते इसलिए क्योंकि ये जो सीमाएं हैं उसमें एक सबसे बड़ी बात ये है कि सब सारे विश्व ने एक विवस्ता के रूप में इसलिए हम मानते हैं लेकिन देश भगती की भी एक सीमा होती है उसके आगे आप एक विश्व मानव है ये बात को हमेशा आपको याद रखनी चाहिए कोई भी विचारक कोई भी कलाकार अगर बहुत ओरिजिनल हो और बहुत ही सोचने वाला हो अपनी बात रखने से कहीं भी अपनी बात रखने से डरने वाला ना हो तो वो बात को समझ जाता है कि Humanism is ultimate goal of your own existence मानत वाद अपने अस्तित्व का सबसे बड़ा सबसे बड़ी वजह है सबसे बड़ा कारण है आज आप मेंसे कई लोग बड़े प्रतिभाशाली हैं कई लड़के हैं कई नवजवान हैं और कई लोग है जो अपनी उम्र आदिकार चुके हैं और उन्हें लगता है कि अब वापस भी नहीं जा सकते आगे भी नहीं जा सकते तो चलो समुधाय के साथ चल जाते हैं लोग ज्यादा लोग जो कहते हैं बहु संख्या में जो लोग कहते हैं वहीं बात रख देते हैं मुझ में था लेकिन वह तो मैंने डवा दिया मैं भूल गया मुझे मौका नहीं मिला ऐसा कुछ भी नहीं है ये कोई उमर नहीं अब देखे क्या है कि आप ये सारी सारी चीज़े रिलेटिव हैं तो आप जब भी सोचते हैं वहीं मौका है आईए ये प्लैटफॉर्म हमारे साथ जब आप शेयर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आप जो प्रतिभा से आपके व्यक्तितुव को जिस तरह से जिस मकाम पे ले जा सकते हैं वो आपके लिए एक दरवाजा खुल रहा है बात यह है कि अब मैं चोटी सी चोटा सा उधारन देना चाहता हूं कि मैं ये उधारन देना चाहता हूं कि आज एक देश में मुद्धूर्ण